नमस्कार दोस्तों, मैं सुजय कुमार और आपके अपने चैनल undefeatedfantasycricket में आपका स्वागत है। और आज आप आज एक और वीडियो के बारे में डिस्कस करेंगे हम लोग। नॉर्दर्न और सिंध के बीच में मैच है। देखो ये बिल्कुल भी टी ट्वेंटी नहीं है, ये बिल्कुल भी वनडे मैचेज नहीं है, ये है टेस्ट मैच। और ये कितने दिन का होता है? पाँच डे का नहीं, फोर डे का ये टेस्ट होता है, ठीक है। तो इसमें आप देख करके चलना और आपको समझ में आ जाएगा इसे फर्स्ट क्लास क्रिकेट होता है, ठीक है। तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करते चलेंगे। तो हम लोग वीडियो में क्या क्या कवर करने वाले हैं वो पहले मैं बता देता हूँ। टीम न्यूज़ दूंगा कि दोनों टीमों से कौन से प्लेयर खेलेंगे, कौन से प्लेयर नहीं खेलने वाले हैं। प्लेइंग इलेवन में बताने वाला हूँ कि कौन से, मतलब इनके जो इलेवन प्लेयर का स्क्वाड है उसमें क्या इनका बैटिंग ऑर्डर रहने वाला है, कौन कौन से प्लेयर खेलने वाले हैं वो मैं बताऊंगा। टीम कंपेरिजन दूंगा कि दोनों टीमों में स्ट्रॉन्ग टीम कौन सी है, वीक टीम कौन सी है, best performing bowler and batsman में बताने वाला हूँ। उसके बाद डिस्कस करूंगा best captain and vice captain के कौन से आपके लिए कैप्टन के लिए चॉइसेज आपके रहने वाले हैं, वाइस कैप्टन के लिए चॉइसेज रहने वाले हैं। जब मैं ड्रीम इलेवन का टीम क्रिएट करूंगा लास्ट में, तो वहाँ से मैं आपको बताऊंगा कि तीन से चार प्लेयर के बारे में ऐसा जिसको आपको मस्ट पिक है ग्रैंड लीग में, इस प्लस स्मॉल लीग दोनों में आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई जरूर कर सकते हो। और अब बात कर लेते हैं यहाँ से कि अपकमिंग वीडियो हमारी कौन-कौन सी आने वाली है और कौन-कौन से मैच हम लोग कवर कर रहे हैं, क्योंकि देखो मैंने telegram चैनल उसी के लिए बनाया है भाई साहब, और ये यूट्यूब पे तो सब पॉसिबल है नहीं कि मैं सारा मैचेज कवर कर पाऊँ, तो वहाँ पर हम लोग कवर करते हैं। तो देखो एक प्लंकेट शील्ड चल रहा है, चार दिन का ये टेस्ट होता है, न्यूजीलैंड में चल रहा है। और एक सीफील्ड शील्ड चल रहा है, वो ऑस्ट्रेलिया में चल रहा है, वो भी चार दिन का टेस्ट होता है। और ये QUAID-E-AZAM TROPHY जो चल रहा है, ये जो इसका मैं अभी वीडियो बना रहा हूँ, ये भी चार दिन का ही टेस्ट चल रहा है। तो टेस्ट में अपना भाई कहना ही नहीं है, तो सिलेक्शन आप देख सकते हो। टी ट्वेंटी वर्ल्ड कप भी चल रहा है, ये भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं। ऑस्ट्रेलिया वनडे कप चल रहा है, ये भी हम लोग फॉलो कर रहे हैं। डब्ल्यू बी बी एल चल रहा है, वुमेन्स वनडे चल रहा है, ये सारा कुछ हम लोग फॉलो कर रहे हैं भाई। telegram पे बहुत सारी टीम आ रही है, आप बिल्कुल आकर के जुड़ सकते हो और विन कर सकते हो। आपको आना है, विन करना है, टीम लेना है, विन करना है, टीम लेना है, विन करना है, ठीक है। तो आओ विन करो। अब बात करते हैं कि आपने सारा कुछ मेरा वीडियो देख लिया, सारा कुछ समझ लिया, बट आपको फाइनल टीम तो मेरे telegram पे ही मिलने वाला है। तो तीन तरीका है हमारे telegram चैनल से जुड़ने के लिए। फर्स्ट, एक तो आप जहाँ से वीडियो देख रहे हो उसके नीचे डिस्क्रिप्शन में चले जाना, ब्लू कलर का लिंक मिलेगा, उस पर डायरेक्टली क्लिक करके जुड़ सकते हो। या फिर यूट्यूब के फर्स्ट कमेंट में, जहाँ से वीडियो देख रहे हो ना, इस वीडियो के फर्स्ट कमेंट में आपको हमारे telegram का लिंक मिल जाएगा, उस पर भी क्लिक करके आप जुड़ सकते हो। या फिर आप सर्च कर लेना undefeatedfantasycricket। बहुत तरीका है हमारे telegram चैनल पर जुड़ने के लिए, बिल्कुल फ्री ऑफ कॉस्ट है, कोई पैसा मैं नहीं लेने वाला हूँ, आपका भाई कोई पैसा नहीं लेगा, तो बिल्कुल आप जा करके जुड़ सकते हो, ठीक है। तो आकर के जुड़ जाना, मैं आपको बता दूंगा। उसके बाद बात करते हैं यहाँ से Instagram वगैरह का भी फॉलो वगैरह कर सकते हो मुझे, ठीक है, तो बिल्कुल कर सकते हो, और हम वहाँ पर सवाल जवाब हम लोग करेंगे। मैच के बारे में बात करेंगे यहाँ से, QUAID-E-AZAM TROPHY चल रहा है, ठीक है। तो किस ग्राउंड पे ये मैच खेला जाना है, तो Multan cricket club ground पे ये मैच खेला जाना है, तो इसके बारे में हम लोग डिस्कस करेंगे। डेट और समय के बारे में बात करेंगे तो यहाँ से तीन नवंबर दो हज़ार इक्कीस साढ़े दस बजे सुबह में ये मैच खेला जाना है।
तो यहाँ से आप देख लेना, ठीक है। तो आपको क्या करना है, दस बजे का अलार्म सेट कर लेना है भाई साहब, और दस बजे का अलार्म सेट कर लोगे ना तो आपको मैं बता दूंगा कि कौन-कौन से, मतलब देखो दस बजे आप अलार्म सेट करके बैठ जाओ, मैं साढ़े दस बजे, मैं दस पंद्रह के करीब आपको telegram पे इन्फॉर्म कर दूंगा कि मैच का टाइम हो गया, ऐसे वगैरह मैं एक्टिव करा देता हूँ आपको। पिच रिपोर्ट के बारे में मैं बात करूँ, इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि telegram पे आपको जुड़ना ज़्यादा ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, ठीक है। पिच रिपोर्ट के बारे में अगर यहाँ से हम बात करेंगे तो बैटिंग फ्रेंडली रहने वाला है आपके लिए। क्लाउड्स के बारे में बात करेंगे तो क्लियर स्काई रहने वाला है, कोई बारिश की संभावना इस मैच में आपको रहने वाली नहीं है। एवरेज स्कोरिंग के बारे में बात करेंगे तो दो सौ चौंसठ रन यहाँ पर एवरेज स्कोरिंग है, इसीलिए यहाँ पर बैटिंग फ्रेंडली है। विकेट कम गिरते हैं, बैटिंग से ज़्यादा यहाँ पर स्कोर बनता हुआ आपको नजर आएगा, तो थोड़ा सा आप देख करके चलना, आपको समझ में आ जाएगा। चलो इंजरी अवेलेबिलिटी न्यूज़ के बारे में अगर यहाँ से हम बात करेंगे तो कोई अभी तक अपडेट आया नहीं है मुझे। जैसे ही मुझे कुछ अपडेट आता है मैं आपको फटाक से बता दूंगा कि कौन से प्लेयर खेलेंगे, कौन से प्लेयर नहीं खेलेंगे, या स्क्वाड अनाउंस होगा। तो टीम स्ट्रेंथ के बारे में अगर हम बात करेंगे तो नॉर्दर्न की टीम थोड़ी सी स्ट्रांग है कंपेयर टू सिंध की टीम से, ठीक है। क्यों है ऐसा? सत्तर परसेंट चांस है उनके विन करने के और तीस परसेंट चांस है सिंध के विन करने के। मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, अब देखो, अब मैं जब स्टैट्स भी दिखाऊंगा ना तो आपको समझ में आ जाएगा। देखो यहाँ से रिसेंटली जो मैचेस प्लेट कर, खेले गए हैं नॉर्दर्न की टीम से, पाँच मैच में तो पहले भाई साहब ये चार तो ड्रॉ करा दिया इन्होंने, और एक इन्होंने क्या किया है, लॉस हुआ है इनका, ठीक है। और यहाँ से सिंध की टीम ने पाँच में से तीन ड्रॉ कराया है और दो हारी है, तो यहाँ से ये भी देख सकते हो। इसलिए मैं बोल रहा हूँ कि यहाँ पर भी पलड़ा थोड़ा सा नॉर्दर्न का थोड़ा सा बाहर भारी है, इन्होंने एक हार रखा है, इन्होंने दो हार रखा है, तो आप समझ सकते होगे कि किस लेवल के स्टैट्स हैं। और बात करते हैं कि दोनों के बीच में, ये दोनों टीमों के बीच में अगर अभी तक मैच जितने बार हुए हैं ना, तीन बार मैचेज हुआ है दोनों के बीच में, उसमें दो बार नॉर्दर्न की टीम जीती है और सिंध, सिंध की टीम तो एक बार जीती ही नहीं है, एक भी बार नहीं जीती है, और एक बार नॉट रिजल्ट रहा है यानी कि ड्रॉ हुआ है उसमें, ठीक है। तो यहाँ पर भी थोड़ी सी नॉर्दर्न की टीम स्ट्रॉन्ग आपको दिखेगी। अब हम लोग आते हैं इनके प्रेडिक्टेबल प्लेइंग इलेवन के बारे में कि जो इनके प्लेइंग इलेवन खेलते हुए नजर आने वाले हैं उसके बारे में डिस्कस करेंगे। नॉर्दर्न की टीम से यहाँ से देखो आपको ये खेलते हुए नजर आएंगे ये सारे प्लेयर, और कैप्टन इस टीम के उमर यामीन विथ बैटिंग ऑर्डर मैंने लिख रखा है, यही बैटिंग ऑर्डर भी इनका टेस्ट का रहने वाला है। तो यहाँ से देख करके चलना, कैप्टन इस टीम से उमर अमीन रहने वाले हैं, विकेट कीपर सेक्शन से आपको रोहेल नज़ीर रहने वाले हैं नॉर्दर्न की टीम से, तो ये थोड़ा सा देख करके चलना। और बेंच पे देखो ये सारे प्लेयर रहेंगे आपको, अगर इनमें से कोई भी खेलता है तो मैं आपको इन्फॉर्म फटाक से कर दूंगा telegram पे और इनका स्टैट्स के साथ, ठीक है। चलो अब इनके जो रिसेंट स्टैट्स हैं उसके बारे में डिस्कस कर लेते हैं। उससे पहले मैं एक चीज़ बताना चाहता हूं कि अगर आपको हमारी ये वीडियो अच्छी लग रही है ना भाई, तो लाइक ज़रूर कर दो। सबसे फर्स्ट काम आपका यही है, लाइक करते तो उसमें तो मुझे मोटिवेट मिलता है ताकि मैं आप लोग के लिए और अच्छा वीडियो बना सकूं और अच्छा कंटेंट दे सकूं, ताकि आप खुद से टीम क्रिएट कर सको। यार दूसरे पे आश्रित आपको नहीं रहना है, वीडियो मेरा देखो और खुद से टीम क्रिएट कर लो, ठीक है।
अगर नहीं कर रहे हो तो मैंने तो telegram बना ही रखा है, फाइनल टीम वगैरह आपको वहाँ पर मिल जाएगा, जुड़ जाना वहाँ पर। और चैनल पर नए हो तो Subscrib करके बेल आइकन दबाकर ऑल कर देना, ताकि जब भी मैं वीडियो डालूँ तो फर्स्ट इंप्रेशन में आपको हमारी वीडियो मिल जाए, क्योंकि हर चौबीस घंटे के अंदर ना भाई साहब मैं किसी न किसी मैच का वीडियो आपको दे ही देता हूँ। तो अगर आपको विश्वास नहीं है तो YouTube channel पर जाकर दे सकते हो। अब तो क्या कर रहा हूँ, एक, एक दिन में दो दो वीडियो दे रहा हूँ आपको। नासिर निवास के बारे में बात करेंगे तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे। स्मॉल लीग के लिए पच्चीस, छियालीस, पचपन रन ठीक ठाक पिक रहेंगे, तो इनको मिस मत करना आप, ठीक है। Small league as well as grand league दोनों के लिए हैं। मोहम्मद हुरैरा एक मैच के परफॉर्मेंस के बेसिस पे मैं इनको ट्राई करूँगा। हाँ, इनकी टीम अगर पहले बैटिंग करती है तो शायद इनके बारे में मैं थोड़ा सा सोचूंगा, क्योंकि देखो इनकी टीम थोड़ी सी स्ट्रांग है और बैटिंग से ही स्कोर बहुत ज़्यादा कर देती है। रोहेल नज़ीर के बारे में बात करेंगे तो इनको आप ट्राई करके चल सकते हो, ठीक ठाक परफॉर्मेंस है। दो मैच में इन्होंने एक फिफ्टी का पारी भी खेला है, तो बैटिंग पहले इनका करेगी तो इनको भी मैं ट्राई करके चलूँगा, बट आप ऐसे ग्रैंड लीग में रोटेट करना। फैजल रियाज आपके लिए देखो स्मॉल लीग के लिए सी और बी सी के लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं, तो इनको तो मिस मत ही करना। क्यों? देखो एक सौ पंद्रह run zero wicket, zero wicket, दो सौ तेरह रन एक विकेट, चौदह रन, ठीक है। तो ये देखो ये एक मैच का है, फर्स्ट इनिंग का ही, सेकंड इनिंग का ही, फर्स्ट इनिंग का ही, सेकंड इनिंग का है, तो ये थोड़ा देख करके चला। इसमें तो नॉट आउट भी थे ये, ठीक है। तो ये आपको समझ में आ जाएगा उस तरीके से कि किस लेवल के प्लेयर हैं। कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए आपके सबसे ज़्यादा पिक अच्छे रहने वाले हैं। सलमान भाटी आपके लिए कुछ खास नहीं है, एक मैच के बेसिस में मैं इनको ट्राई नहीं करूंगा। मुबासिर खान आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, एक सौ बारह रन एक विकेट, एक विकेट, पच्चीस रन एक विकेट। ये तो ये देखो ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है small league as well as grand league दोनों के लिए, तो इनको भी मिस मत ही करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा। उमर अमीन ठीक ठाक पिक है, कैप्टन हैं इस टीम के और आपको अच्छे खासे परफॉर्मेंस करके देंगे, तो इनको भी मिस मत करना, आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहने वाले हैं। तो इनको भी grand league plus small league दोनों में ट्राई करना। नौमन अली ये भी ठीक ठाक परफॉर्मेंस करके देंगे, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों आपको करके देंगे। क्यों? देखो यहाँ से एक सौ तीन रन प्लस एक विकेट, जीरो विकेट, नौ रन दो विकेट, इकतालीस ओवर चालीस ओवर। देखो टेस्ट में ये होता है कि जो ज़्यादा ओवर डालेगा उसको विकेट मिलने के चांसेस भी अधिकतम होते हैं, ठीक है। तो उनको ट्राई करके चलना आप ज़्यादा अपनी टीम में। उस्मान सिनवारी अगर आप चाहो तो ट्राई कर सकते हो इनको, बट इनका मुझे कुछ इंप्रेसिव स्टैट्स लगा ही नहीं है और पब्लिक ने ड्रीम पे बहुत ज़्यादा इनका सिलेक्शन परसेंट हाई रखा है, अस्सी परसेंट करीब इन्होंने इनको ले रखा है। आप चाहते हो तो बिल्कुल ले सकते हो, बट मैं अभी के लिए बोलूँगा कि स्मॉल लीग में मैं शायद इनको ट्राई नहीं करूँगा। मोहम्मद मूसा है, एक रन पाँच विकेट, जीरो विकेट, एक रन चार विकेट, आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे इनके तरफ से, इनको मिस मत ही करना तो ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। मुनीर मुनीर रिवाज रहेंगे, देखो ये देखो ग्रैंड लीग भी पिक है आपके लिए, ग्रैंड लीग में जरूर कैप्टन इनको ट्राई करना मोहम्मद मूसा को, आपका सबसे इंपॉर्टेंट प्लेयर है। मुनीर रियाज हैं, इनको जरूर ट्राई करना आप, दो विकेट एक विकेट, इनका ठीक ठाक परफॉर्मेंस है, मिस मत करना। अगर खेलते हैं तो ठीक है, बट ओवर ज़्यादा आपको डालते हुए नज़र नहीं आएंगे, बट जितने भी ओवर डालते हैं उसमें इनको विकेट मिल जाता है। तो इनके तरफ से ही मैंने आपको बता दिया। अब हम लोग आते हैं कहाँ, सिंध के प्लेयर, सिंध के प्लेइंग इलेवन के बारे में। देखो सिंध के प्लेइंग इलेवन ये रहने वाला है, इस टीम के कैप्टन है फवाद आलम और विकेट कीपर सेक्शन से मिलेंगे मोहम्मद हसन। तो ये आपको प्लेयर खेलते हुए नजर आएंगे। विथ बैटिंग ऑर्डर मैंने लिख रखा है, यही बैटिंग ऑर्डर भी इनका रहने वाला है, ठीक है। बेंच पे ये सारे प्लेयर रहेंगे, इनमें से कोई भी अगर खेलता है तो मैं इनका स्टैट्स आपको प्रोवाइड करा दूंगा अपने telegram channel पे।
खुर्रम मंजूर हैं, कुछ खास स्टैट्स नहीं। देखो इनकी टीम ही स्ट्रॉन्ग ऐसा नहीं है कंपेयर टू नॉर्दर्न की टीम से। ऐसा क्यों है, मैं ऐसा क्यों बोल रहा हूँ, क्योंकि इनके प्लेयर चलते ही नहीं है। सिर्फ देखो एक मैच में इनका एक सौ तीन पर स्कोर है खुर्रम मंजूर का, बस दूसरे ये फर्स्ट इन फर्स्ट इनिंग का ही सेकंड इनिंग का है, दूसरे मैच में जीरो रन पे आउट हो गए थे। शर्जील खान, इनको तो मैं लूँगा ही नहीं, पता नहीं इनका क्यों सिलेक्शन परसेंट हाई रखा है ड्रीम पे। साद खान आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, सत्तर रन एक सौ उनतीस रन का पारी इन्होंने खेल रखा है, मिस मत करना इनको, सबसे इंपॉर्टेंट पिक है। अगर इनके तरफ से अगर चार प्लेयर आपको लेना होगा तो एक प्लेयर तो ये जरूर बनेंगे। असाद शफीक हैं, असाद शफीक हैं, इनको भी मैं बोलूँगा कि आप ग्रैंड लीग में रोटेट करना। स्मॉल लीग के प्लेयर कुछ खास है नहीं, एक रन एक विकेट, जीरो रन छियानवे रन कुछ खास इनका स्टैट्स है नहीं। फवाद आलम के बारे में बात करूंगा, आपको जरूर ट्राई करना है अपने स्मॉल लीग की टीम में, बल्कि सी और बी सी भी आप ट्राई कर सकते हो इनको। सात रन एक विकेट, जीरो विकेट, एक सौ बाईस रन दो विकेट, छियासठ रन, ठीक ठाक पिक बनेंगे आपके लिए, मिस मत करना, इंपॉर्टेंट पिक है। ग्रैंड लीग में कैप्टन जरूर ट्राई करना है एक से दो टीम में। Mohammad Hasan wicket keeper section से तैंतालीस रन पच्चीस रन दो रन विकेट कीपिंग सेक्शन से आपको देखने को मिलेंगे। उसके बाद आते हैं अनवर अली पे, यहाँ से देखो zero run zero wicket, zero wicket, एक रन एक विकेट, जीरो रन, इनका भी कुछ खास मुझे स्टैट्स लगा नहीं है, इनको भी मत ही ट्राई करना। आज ही के लिए आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक जरूर रहेंगे। क्यों, आठ रन दो विकेट, एक विकेट और छब्बीस रन एक विकेट आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो आप इनको। उसके बाद बात करेंगे यहाँ से मोहम्मद असगर के बारे में, तो तेरह रन दो विकेट, दो विकेट, एक विकेट, इस बंदे को तो मिस मत ही करना आप ग्रैंड लीग की टीम में और प्लस स्मॉल लीग की टीम में, दोनों टीमों में, ठीक है। तो दोनों टीमों में ट्राई कर सकते हो। मीर हमजा का कुछ खास रिकॉर्ड है नहीं, सिर्फ एक मैच में दो विकेट है, तो इनको भी आप रोटेट मत ही करना अपनी टीम में। मोहम्मद हसनैन है, बिल्कुल ट्राई कर सकते हो अपने स्मॉल लीग की टीम में अगर आप चाहो तो। एक रन दो विकेट है, जीरो विकेट है यहाँ पर, यहाँ पर पाँच रन एक विकेट है, बीस ओवर इक्कीस ओवर का बॉलिंग करते हुए नजर आएगा। एक मैच में तो छः ओवर डाला था, बस सेकंड इनिंग था वो, ठीक है। सोहेल खान अगर खेलते हो तो आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, इनको भी मिस मत करना, बैटिंग प्लस बॉलिंग दोनों से आपको पॉइंट देने वाले हैं। तो इनके तरफ से मैंने I hope आपको पूरे अच्छे समझ में आ गया होगा कि मैंने सारे प्लेयर का स्टेट्स आपको डिस्कस कर दिया है इनके स्क्वाड के। उसके बाद बात करता हूँ कि यहाँ से फाइनल टीम वगैरह सारा कुछ इन्फॉर्मेशन आपको हमारे telegram channel पर मिलेगा। मैंने बता रखा है यूट्यूब के फर्स्ट कमेंट में आपको मिल जाएगा telegram का लिंक, या डिस्क्रिप्शन में मैंने लिंक डाल रखा है, उससे भी ज्वाइन हो सकते हो, और या फिर undefeatedfantasycricket सर्च करके भी ज्वाइन हो सकते हो। लाइक शेयर Subscrib करना मत भूलना अगर आपको हमारी थोड़ी सी भी हार्डवर्क अगर आपको पसंद आ रही है तो। और उसके बाद मैं आपको बताना चाहूँगा कि आपके बिना मैं कुछ नहीं हूँ, अगर आप हो तो मैं हूँ, अगर आप नहीं तो मैं कुछ नहीं। तो बिल्कुल सपोर्ट करते रहो, लाइक शेयर Subscrib करना मत भूलना, इसलिए मैं बोल रहा हूँ। So please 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 keep supporting our Telegram channel, our YouTube channel, सब जगह फैला दो यार अपने भाई को। तो देखो अभी कहीं आपको जाना नहीं है, अभी हम लोग चलेंगे ड्रीम इलेवन टीम के ऊपर और वहाँ पे डिस्कस करेंगे कि कौन से प्लेयर को लेना है और किसे छोड़ना है। तो चलो गाइज अब हम लोग स्मॉल लीग की टीम क्रिएट कर लेते हैं, ठीक है। तो देखो यहाँ से आपको खेलते हुए नज़र कौन कौन आएगा, यहाँ से ये दोनों खेलते हुए नजर आएंगे, मोहम्मद हसन और रोहेल नज़ीर, दोनों खेलते हुए नजर आएंगे आप, ठीक है। दोनों में से किसी को भी आप ट्राई कर सकते हो, दोनों अच्छे प्लेयर हैं। रोहेल नज़ीर अगर पहले फर्स्ट बैटिंग करेंगे तो मैं सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे, मैं विकेट कीपर सेक्शन से इन्हीं को ट्राई करूंगा, बट अभी के लिए मैं मोहम्मद हसन को ही ट्राई करूंगा अभी के लिए। अब आते हैं हम लोग बैटिंग सेक्शन से।
देखो यहाँ से रोहिल नज़ीर को ग्रैंड लीग में जरूर ट्राई करना आप, ठीक है। उसके बाद है बैटिंग सेक्शन से फवाद अमल, उमर अमीन, दो इंपॉर्टेंट पिक है मेरे लिए, सबसे इंपॉर्टेंट, मैं दोनों के साथ ज़्यादा जाना प्रीफर करूँगा। देखो ये सफ़ीक हैं, कुछ देखो प्लेयर हैं बट कुछ खास मुझे लगता नहीं है, और इनको आप ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना ज़्यादा बेटर रहेगा आपके लिए। सा यहाँ से आएंगे फिर क्या नाम है इनका भाई साहब, शान मसूद, ये आपको खेलते हुए नज़र नहीं आएंगे शायद इस मैच में। सरजिल खान है, कुछ खास इनका स्टैट्स है नहीं। मोहम्मद हुरेरा एक मैच में इनका परफॉर्मेंस आया था, उस बेसिस पे इनको मैं ट्राई नहीं करने वाला हूँ। यहाँ से खुर्रम मंजूर हैं, इनका भी ओपनिंग करते हुए नजर आएंगे, ग्रैंड लीग पिक है आपके लिए, जरूर ट्राई करना। एन नवाज़ है, नासिर नवाज़, ये आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है। क्यों? क्योंकि इनका मैंने आपको स्टैट्स दिखाया है किस लेवल के प्लेयर हैं, हर मैच में आपको स्कोर करते हुए नजर आएंगे। एस भाटी हैं तो इनको भी ग्रैंड लीग में रोटेट करना, ये दोनों नीचे से खेलते हुए नजर आपको नहीं आने वाले हैं, ठीक है। अब आते हैं हम लोग ऑलराउंडर सेक्शन से। फैजान रिजार रिजा रियाज, साद खान, साद खान, साद खान नहीं है ना नाम इनका भाई साहब, हाँ साद खान, और यहाँ से इनको मैं ट्राई करूँगा मुबासिर खान। ये तीन पिक तो आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक है, ग्रैंड लीग पिक भी हैं ये तीनों, ठीक है। तो तीनों को ग्रैंड लीग में भी रोटेट करके चलना। अनवर अली ग्रैंड लीग में रोटेट करना आप, ठीक है। इनको स्मॉल लीग में मैं नहीं बोलूँगा कि आप ट्राई करना। ए जमाल, मोहसिन, ये सब खेलते हुए आपको नज़र नहीं आएंगे, ठीक है। तो तीनों के बारे में डिस्कस करना ही बेकार बात है। अब आते हैं हम लोग बॉलिंग सेक्शन पे। यहाँ से मेरे लिए फर्स्ट पिक रहेंगे मोहम्मद असगर, मोहम्मद हसनैन, नौमान अली, ठीक है। मैं ये तीन प्लेयर को लेना सबसे पहले चाहूँगा। अब बचते हैं आपके पास एक प्लेयर लेने के लिए, ठीक है। मीर हमज़ा हैं, आप इनको ग्रैंड लीग में ही रोटेट करना है, स्मॉल लीग के प्लेयर नहीं है ये। आसिक अली हैं, आसिक अली को आप ट्राई कर सकते हो, ठीक है। ये ये भी आपके लिए इंपॉर्टेंट पिक है। वकार अहमद शायद खेलेंगे नहीं आपके लिए, ठीक है। सोहेल तनवीर आपको खेलते हुए शायद नज़र नहीं आएंगे। उसके बाद यहाँ से बात करेंगे मूसा खान, आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक। मैंने इनको दिखाया है स्टैट्स स्टैट्स आपको, ठीक है, किस लेवल के ये प्लेयर हैं, तो इनको मिस मत करना आप, सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट पिक है आपके लिए। नौमान अली हैं, मैंने इनको ट्राई कर रखा है, बट देखो अगर आप चाहो तो नौमान अली के प्लेस पे यहाँ आसिक अली को ले सकते हो, ठीक है। अगर आसिक अली को प्लेस पे अगर नौमान अली को चाहते हो तो हसनैन के प्लेस पे आप आसिक अली को ले सकते हो। मैं अभी के लिए यही कर रहा हूँ, ठीक है, क्योंकि मैंने आपको स्टैट्स दिखाया है ये सारे बंदे का और किस लेवल के प्लेयर हैं, इनका जो रिसेंट स्टैट्स रहा है लास्ट चार पाँच मैचेज का, उसमें इन्होंने बहुत अच्छा परफॉर्मेंस किया है। तो मैं ये सारे पिक को ट्राई करके चलने वाला हूँ। तो अब हम लोग यहाँ से बात कर लेते हैं स्मॉल लीग के लिए कैप्टन वाइस कैप्टन की, कौन से चॉइस रहने वाले हैं आपके लिए कैप्टन वाइस कैप्टन के लिए, ठीक है। तो पहले चॉइसेस कौन कौन से रहेंगे उसके बारे में डिस्कस करते हैं। यहाँ से फैज़ल निवाज को बना सकते हो, यहाँ से मुबासिर खान को बना सकते हो आप, ठीक है, जो कि आपको विकेट लेते हुए नजर आएंगे। मूसा खान भी आपके लिए ठीक ठाक पिक रहेंगे, क्योंकि मैंने आपको दिखाया है हर मैच में ये बंदा दो तीन विकेट निकाल जाता है। फिर उसके बाद आ जाते हैं यहाँ से फवाद आलम, यही पिक आपके लिए सबसे इंपॉर्टेंट पिक रहेंगे जिनको आप कैप्टन वाइस कैप्टन ट्राई कर सकते हो। तो देखो ये जो है ना टीम नॉर्थ की टीम, मैं हो सकता है फाइनल टीम में सात प्लेयर ले लूँ नॉर्दर्न की टीम से, विकेट कीपर सेक्शन में रोहेल नज़ीर को मैं ले लूँगा इनके प्लेस पे मोहम्मद हसन के प्लेस पे, ठीक है। तो ये मैं चेंज कर सकता हूँ। तो ये बिल्कुल भी हमारी ये फाइनल टीम नहीं है। तो पहले मैं कैप्टन के वाइस कैप्टन में पहले आपके साथ डिस्कस कर लूँ। तो देखो इनकी टीम थोड़ी सी स्ट्रांग है नॉर्दर्न की टीम, तो इसलिए मैंने कैप्टन बनाऊंगा फैज़ल रियाज को और वाइस कैप्टन में बनाऊंगा फवाद आलम को, ठीक है भाई साहब।
तो मैं अभी के लिए कर देता हूँ फैज़ल रियाज को मैं कैप्टन और वाइस कैप्टन मैं करूँगा फवाद आलम को। तो ये बिल्कुल भी अभी हमारी ये फाइनल टीम नहीं है, ठीक है। फाइनल टीम आपको हमारे कहाँ मिलेगा, telegram channel पे, क्योंकि दोनों प्लेयर का अभी स्क्वाड ही अनाउंस नहीं हुआ, कोई प्लेयर नहीं खेलेंगे तो फिर वहाँ पर हम लोग फाइनल टीम में आपको बता दूंगा telegram पे। तो इसलिए बोल रहा हूँ कि वहाँ पर जुड़ना आपके लिए सबसे ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। मैं लिख भी दिया हूँ कि ये हमारी फाइनल टीम नहीं है। फाइनल टीम आपको हमारे telegram channel पर मिलेगा टॉस अपडेट के साथ, ठीक है। तो चलिए नेक्स्ट वीडियो में मिलते हैं नए वाले ट्रिक और वीडियो के साथ। तब तक के लिए धन्यवाद और अपना ख्याल रखिए दोस्तों। जय हिंद।